samajwadiparty के अध्यक्ष akhilesh yadav ने BJP और उसके UP में मौजूदा सभी सांसदों पर करारा हमला बोला है। akhilesh yadav ने सूत्रों का हवाला देते हुए कहा कि BJP Lok Sabha चुनाव 2024 के लिए एक सीट को छोड़कर अपने सभी मौजूदा सांसदों का टिकट काटेगी। akhilesh yadav ने कहा कि BJP pda की ताकत से डर गई है और इसलिए उसने सभी सांसदों का टिकट काटने का फैसला किया है। दरअसल akhilesh yadav ने अपने एक्स अकाउंट पर एक पोस्ट में लिखा कि सूत्रों के हवाले से पता चला है कि BJP UP की एक सीट को छोड़कर अन्य सभी सीटों पर पुराने सांसदों का टिकट काटेगी। अखिलेश ने दावा किया कि BJP के सभी मौजूदा सांसद जनता से दूर नजर आते हैं और भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। akhilesh yadav ने कहा कि जनता 2024 के लोकसभा चुनाव में BJP को सबक सिखाएगी। akhilesh yadav ने इस दौरान UP की जिस एक सीट को छोड़ा है वो प्रधानमंत्री narendra modi की बताई जा रही है। हालांकि अखिलेश ने ये भी दावा किया कि उस एक सीट से आने वाले सांसद यानी वाराणसी से सांसद pm modi भी अपने लिए ज़्यादा सुरक्षित सीट ढूंढ रहे हैं। akhilesh yadav ने कहा कि BJP अपने लिए नए प्रत्याशियों की तलाश कर रही है क्योंकि मौजूदा सांसदों ने केवल अपनी जेबें भरी हैं। akhilesh yadav ने अपने पोस्ट में ये भी कहा कि लोकसभा चुनाव में BJP को UP की जनता करारा जवाब देने वाली है। इसी डर के चलते BJP अपने लिए नए प्रत्याशी तलाश रही है। अखिलेश ने कहा कि BJP मौजूदा सांसदों के टिकट इसलिए भी काटने वाली है क्योंकि वो UP में pda की ताकत से डर गई है। ऐसी और लेटेस्ट खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।